दरगाह में कोई दीवार को चूम रहा है, तभी पुलिस वाले को संदेह होता है कि अरे ये तो वही है, जिस पे उसका सब इंस्पेक्टर उससे कहता है कि जनाब थोड़ा सब्र कीजिए, कंफर्म कर लीजिए, because अगर हमने बिना सोचे समझे इस पे कंप्लेन करी, इसके बारे में कुछ कहा, वो भी दरगाह में, तो बिना मतलब बहुत बड़ा हंगामा हो सकता है। जिसके बाद वो पुलिस वाला थोड़ी सोच में पड़ता है और सोचने के बाद वो एक शब्द कहता है, वो कहता है लाला, और सामने वाला एकदम से उसके तरफ पलट जाता है। और यही उस व्यक्ति की जो पलटा था उसकी होती है सबसे बड़ी जिंदगी की भूल, because अब उसका पूरा चैप्टर क्लोज होने वाला है। सवाल उठता है कौन था ये लाला, क्यों आई थी पुलिस इसके पीछे इस प्रकार से? और दूसरा सवाल ये उठता है कि इतनी पीछे पीछे दरगाह तक क्यों आ गई थी, क्या था इसका कसूर? जानेंगे आज हम इस वीडियो में। दोस्तों, scam 1992 के बाद लोगों को लगता है कि शायद वही सबसे बड़ा स्कैम था, लेकिन आप जान के हैरान हो जाएंगे आज मैं जिस स्कैम के बारे में बात करूंगा। आज मैं बात करने वाला हूं Abdul Karim Telgi, जी हां, जिसको स्टैंप पेपर घोटाले के साथ भी जोड़ा जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। वेल, माना जाता है ऑफिशियली ये स्कैम तीस हज़ार थर्टी थाउजेंड करोड़ का था, लेकिन टू थाउजेंड करोड़ तक कुछ लोगों ने पकड़ा इसको, इससे ज़्यादा बहुत सारी चीज़ें अभी तक नहीं पकड़ पाए। लेकिन कुछ लोग एस्टिमेट करते हैं जो उस समय के हैं, वो कहते हैं कि बॉस ये तीस लाख करोड़ का नहीं, तीस हज़ार करोड़ का नहीं, ये एक लाख करोड़ का स्कैम था। जी हाँ, Harshad Mehta स्कैम से भी बड़ा स्कैम। बट ये एग्जैक्टली स्कैम था क्या, मोडस ऑपरेंडी क्या था, किस तरह से इसको चलाया गया, वो मैं आज आपको समझाऊंगा। पाब्लो एस्कोबार, आपने नेटफ्लिक्स में एक सीरीज देखी होगी ड्रग माफिया का लॉर्ड। भारत का अगर पाब्लो एस्कोबार कहा जाए उस तरह की लाइफस्टाइल और लैविश लाइफस्टाइल, तो उसमें आता था तेलगी। रुपीस ही रुपीस, पैसा ही पैसा, Harshad Mehta तक को इसने पीछे छोड़ दिया था in terms of his wealth. Nick name इसको प्यार से काफी सारे लोग लाला के नाम से जानते हैं। माना जाता है कि एक दिन ये ऐसे ही बार में, जो डांस बार होता था, वहां पर डांस देखने के लिए गया था और एक ही रात में नाइंटीज़ में इसने 93 लाख, जी हाँ 93 लाख रुपीस बार में लड़कियों पे उड़ा दिए थे। जस्ट इमेजिन उस बंदे के पास कितना कैश और कितना पैसा होगा। इस बंदे ने पूरे देश को इसलिए हिला दिया था because इसका एम्पायर फैला था 18 स्टेट्स, 350 एजेंट्स थे और 70 सिटीज में। जी हाँ, इतना सारा चीज इस पूरे घोटाले में इन्वॉल्व थी। लेकिन अब सवाल उठता है इसकी शुरुआत आखिर हुई कैसे थी, how did it all actually start? So दोस्तों, इसकी शुरुआत जो एग्जैक्टली हुई थी, इसके लिए हमको थोड़ा सा बैकलॉग में जाना पड़ेगा, हमको समझना पड़ेगा क्या पूरा कंसेप्ट था।
तो जो हमारा अर्ली नाइन्टीज़ की बात करते हैं ना और मुंबई स्पेसिफिकली बात करते हैं, तो उसका चेहरा एकदम अलग था। उस समय पे नाइन्टीज़ में drug mafia, mafia lords, terror, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा एक्टिव थी। And of course Dalal street उसके बाद पॉपुलर हो गया था because of Harshad Mehta. तो ये तेलगी साहब के जो पिताजी थे, पापा थे, वो क्लास फोर के गवर्नमेंट एम्प्लॉय थे, रेलवे एम्प्लॉय थे। तो उनके पिताजी की डेथ होने के बाद इनने खुद की अपनी पढ़ाई बीकॉम तक आ, आ, ये करी, स्पॉन्सर करी, खुद की सब्जियां बेच के रेलवे स्टेशन पे ये सारी चीज़ें। और बाद में अपने गांव वालों को ये लेके जाता था अरब कंट्रीज़। जब ये उधर लेने की कोशिश करता था, इसको समझ में आता था पासपोर्ट पे बहुत इशू होता था, तो इसने गलत धंधे यहीं से शुरू कर दिए थे, फेक पासपोर्ट्स का धंधा चालू कर दिया था, जिसके कारण बहुत बार जेल जाता था। जेल में एक बार इसके कोलकाता का एक वेंडर मिला, जहां से उसको ये सारा stamp ghotala का आइडिया पनपा। तो ये एग्जैक्टली सीन क्या था। तो बेसिकली अगर देखा जाए, हमने एक चीज़ देखी कि जो लोग छोटे गांव से आते हैं, ये बंदा गांव से था, ये लोग यूजुअली बहुत एम्बिशियस होते हैं और ये एम्बिशन लेके ही मुंबई आया था। रातों को बहुत बार ये रस्तों पे सोता था, प्रॉपर इसके पास जगह घर वर भी नहीं था। लेकिन जब इसने ये रैकेट चालू किया, गल्फ वाला रैकेट, जहाँ पर कि मुंबई से ये काफ़ी सारे लोगों को गल्फ भेजते थे जॉब वॉब का झांसा देके, जहाँ पर कि फेक डॉक्यूमेंट्स, फेक पासपोर्ट्स, ये सारी चीज़ें वो करने लग गया। तो इसके कारण बहुत बार जेल में आना जाना लग गया। यूजुअली लोग सुधर जाते, बट यहाँ पर तो इसने जेल को अपना दोस्त बना लिया था, पुलिस को दोस्त बना लिया था। जब तेलगी बार बार फ्रीक्वेंटली जेल में आना जाना चल रहा था, तो इसके दिमाग में बहुत टेढ़े तिगड़म तिगड़म आइडिया चल रहे थे। और वहीं पे इसको कोलकाता का एक वेंडर मिलता है जिसका नाम था सोनी। और सोनी इसके साथ कुछ ऐसी चीज़ें शेयर करता है जहां से इसके दिमाग में ठनकता है stamp ghotala करने का सीन। सोनी बेसिकली शेयर बाजार के जाली सर्टिफिकेट बनाते हुए पकड़ा गया था। उस समय पे फिजिकल फॉर्म में शेयर मार्केट के शेयर्स जाते थे, Harshad Mehta के टाइम की बात करते थे। तो उस समय पे कंसेप्ट चलता था गम वॉशिंग। उसमें क्या होता था, जो सील वील ये सारी चीज़ें लगी रहती थी डॉक्यूमेंट्स में, उनको ये लोग क्लीन करते थे, डेट चेंज कर देते थे, फेक बना देते थे, और जिसका कारोबार बहुत लंबा चलता था। सो, तेलगी का दिमाग अब यहाँ से चलने लग गया कि भाई शेयर मार्केट तो एक बहुत बड़ी चीज़ हो गई, हम इसको छोटी जगह पे करते हैं। स्टैंप पेपर जो चीज़ होता है वो एक बार सील लग जाता है, कुछ भी हो जाता है, चाहे पचास रुपए का हो या दस हज़ार रुपए का हो, एक बार लगने के बाद वो सीधे जाता है लॉकर या बक्से में, तो ये तो पकड़ा नहीं जाएगा। तो उसने छोटा छोटा यहीं से काम करना शुरू किया जाली स्टैम्प पेपर बनाने के। अब आपको एक चीज़ समझा दूं कि लीगली अगर भारत में कोई भी चीज़ आपको करनी रहती है, प्रॉपर्टी करना है, रेंट करना है, एग्रीमेंट करना है, तो उसके लिए आपको स्टैम्प पेपर लगता है जिसपे कि कोई भी ट्रांजैक्शन हो। तो यहाँ पर क्या होता है, आज के समय पे अगर बात करूँ तो करीब करीब टेन रुपीज़ से लेके ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ तक के स्टैम्प पेपर अवेलेबल है। अब ये स्टैम्प पेपर एग्जैक्टली क्या करता है, ये एक लीगल वैलिडेशन दे देता है गवर्नमेंट की तरफ से कि भाई ये जो काम कर रहे हो वो बिल्कुल सही है। और ये छपते कहाँ पर है, नासिक के इंडियन सिक्योरिटी प्रेस पे ये सारी चीज़ें छपती है। आपको एक फैक्ट बता दूं कि जो आप लोगों का पासपोर्ट की भी प्रिंटिंग होती है ना, जो लीगल पासपोर्ट, वो भी नासिक में ही होती है, प्रिंटिंग मशीन वहीं पर है। ओके, सो शाउट आउट दे देना नासिक वालों यहाँ पे। एनीवेज, uh, तो ये गवर्नमेंट बेसिकली क्या करती है, ये stamp paper as a tax और एज अ फिक्स, uh, फी भी ले लेती है कि भाई आपका रिकॉर्ड मेंटेन कर रहे हैं हम, एक प्रूफ है कि आपकी जो चीज़ है वो लीगल है, उसके लिए वो एक लेते हैं। अब इसमें सारा, चाहे दस रुपये का पेपर हो या पचास हज़ार का पेपर हो, जो, अ, जो कॉस्ट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग रहता है, रॉ मटेरियल तो सेम रहता है, बट वैल्यू जैसे ही उसके ऊपर लिखी हुई बदल जाती है, प्रीमियम बदल जाता है। तो तेलगी भाई साहब ने लूप होल निकाल लिया। जैसे Harshad Mehta जी ने अपना बैंक का लूप होल निकाला था, इनने पूरे गवर्नमेंट के स्टैम्प सिस्टम का लूप होल निकाल लिया। उनने पहले पता करने की कोशिश करी कि भाई ये स्टैम्प पेपर छपते कहाँ हैं, जिससे उनको पता चल गया नासिक में प्रेस है, वहीं पर मशीन है और उसी मशीन से हर चीज़ छपती है। तो तेलगी के दिमाग में एक चीज़ आ गई, प्लान बनाने लग गया वो कि भाई किसी तरह हमको उधर पहुंचना है। तो he started building up contact से किस तरह मैं नासिक के ये जहां पर ये सारे कॉन्ट्रैक्ट ये सारे छपते हैं वहां तक मैं पहुंच जाऊं, इस चीज़ का वो प्लानिंग करने लग गया। फिर वो क्या करता था, वो पुराने स्टैम्प पेपर यहां से ले लेता था और उनको वॉश करके वो नए बना के बाहर बेचने लग गया। अब यहां पर नासिक के जो स्टैम्प पेपर वाला एरिया था उसमें उसको और क्लोज कनेक्ट बनाना था, इसलिए वो एक करंट एम्प्लॉय से बाहर मिला। जब वो ये क्लीनिंग का काम करता था तो वो एक, अ, ओल्ड एम्प्लॉय से मिला, जिसने उनको एक कुछ करंट एम्प्लॉय से मिला दिया कि भाई चल मैं तेरे को अपने पुराने दोस्तों से मिलाता हूँ, वो तो अभी भी उधर वर्क करते हैं। और इसने यहाँ पर प्लान बनाया, जो मशीन्स केवल और केवल वहीं पर होनी चाहिए थी नासिक में, उसने बोला भाई ब्राइब कर करके किसी तरह मैं इन मशीन्स को बाहर निकाल लूँ। तो उसने प्लान, मास्टर प्लान बनाया। जो पुरानी मशीन्स डिस्कार्ड हो जाती थी उनके ऑक्शनिंग का काम रहता था। तो कुछ लोग तो कहते हैं कि गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ भी जो उधर प्रिंटिंग प्रेस में थे वो भी इन्वॉल्व थे। उसने बोला कि भाई मैं इधर प्लान बनाता हूँ, किसी तरह अगर ये मशीन्स निकल गई तो मेरा काम बन जाएगा। उसके बाद उसका प्लान था कि मैं मिक्स करूंगा, जो रियल पेपर थे और फेक पेपर्स थे, स्टैम्प पेपर्स, उन सबको मिक्स कर दूंगा, मेरा काम आसानी से हो जाएगा, मैं वहां पर पैसा कमाऊंगा। बिकॉज फेक पेपर वो चाहे सौ रुपये में बेचे या पच्चीस हज़ार में बेचे, उसका वॉल्यूम बढ़ा देगा तो उसको हमेशा पैसा ही पैसा मिलने वाला है। तो ये जब उस टाइम पे जब ऑनलाइन चीज़ें नहीं थी, तो जब आप शेयर मार्केट में शेयर्स खरीदता था कोई, तो शेयर पेपर के अलावा भी एक स्टैम्प पेपर पे भी बायर डील करता था। तो वो बायर बोलता था कि ले मैं लिख के दे रहा हूँ कि भैया ये मैं तुझे, मेरे पास ये शेयर है, वो स्टैम्प पेपर पे देता था। बट जैसे ही वो शेयर होल्डर अपने शेयर्स बेच देता था तो उसका ये स्टैम्प पेपर वेस्ट हो जाता था। तो ये वेस्ट होने के बाद कौड़ियों के भाव में अटाले वाले के पास मुंबई दलाल स्ट्रीट के पास मिलते थे और तेलगी का जुगाड़ हो चुका था। उसने जुगाड़ से ये सारे पुराने स्टैम्प पेपर लेना शुरू करे, उधर से चीज़ें हटाने शुरू कर दी, उनको फेक बनाना शुरू कर दिया, क्लीन अप करके उन सारी चीज़ों का जुगाड़ उसने कर लिया था। तो ये तो पहला जुगाड़ हुआ। दूसरा, ऑक्शनिंग करके, वो मतलब ऑक्शनिंग भी रिग्ड थी, उसने ब्राइब कर दिया था सबको, ऑक्शनिंग करके उसने स्टैम्प पेपर बनाने वाली मशीनें ही अपने तरफ कर ली। तो भाई अब इसके पास सिर्फ सोने का अंडा नहीं, सोने के अंडे देने वाली चिड़िया भी आ गई थी। अब कोई डिफरेंस नहीं बता सकता था कि तेलगी कौन से पेपर, स्टैम्प पेपर निकाल रहा है और कौन से गवर्नमेंट के भी। तो आप देख रहे हैं किस तरह शातिर दिमाग से भाई ने पहले तो फेक स्टैम्प पेपर बनाने की शुरुआत करी, उसके बाद पूरा का पूरा मशीन ले आए। तो अब तेलगी को इस चीज को स्केल करना था, तो तेलगी अपने नेक्स्ट बड़े स्केल में कैसे कर सकता था? तो उसने क्या किया, जो सरकारी पेपर सर्कुलेशन में थे, जो ओरिजिनल स्टैम्प पेपर सर्कुलेशन में थे, उनको गायब करना शुरू कर दिया। अब सिंपल सी चीज है, वो लाखों की ब्राइब नहीं देता था क्योंकि अब इतना कमाने लग गया था, ओरिजिनल पेपर्स गायब कर दिए, अपने ही सर्कुलेट हो रहे, सारा कमीशन इसी के पास जा रहा है, करोड़ों में ब्राइब देता था। तेलगी ने सोचा अब इसको ग्रैंड स्केल में लेना है। 350 कैंडिडेट्स उसने हायर किए जो ग्रेजुएट्स थे, MBAs, ग्रेजुएट्स, बीकॉम, बीबीए, सारे अकाउंटेंट वकाउंटेंट ले लिए और इनको बोला जितने ज़्यादा स्टैम्प पेपर तुम बेचोगे, क्योंकि हर डील में इंडिया में चाहिए स्टैम्प पेपर, उतना ज़्यादा कमीशन बनेगा। और बाद में ये स्टैम्प पेपर बेचने लग गया एलआईसी और बीएसई को। बट सवाल ये उठता है कि भाई साहब एलआईसी, बीएसई जैसे बड़े इंस्टीट्यूशन तेलगी से क्यों ले रहे थे, गवर्नमेंट से क्यों नहीं ले रहे थे? बिकॉज एक सिंपल सी बात है, तेलगी क्या बोलता था अपने एजेंट्स को, जितना बेचोगे उतना ज़्यादा कमीशन मिलेगा। तो इसके कारण लोग सेल बहुत ज़्यादा करते थे स्टैम्प पेपर, बिकॉज प्रॉपर्टी से लेके हर चीज़ में स्टैम्प पेपर तो लगता था। तेलगी के काफ़ी ज़्यादा पुराने दोस्त रहते थे एलआईसी और बीएसई के, मतलब उसने जुगाड़ निकाली वहाँ पर। अब उसने एक चीज़ पता करी कि हर हंड्रेड रुपीज़ के स्टैम्प पेपर के लिए एलआईसी को 97.5 रुपीज़ देना पड़ता है। तेलगी ने बोला गवर्नमेंट इनको 2.5 रुपीज़ का डिस्काउंट दे रही है, मैं इनको 5 रुपीज़ का डिस्काउंट दूंगा। और कौन सी कंपनी प्रॉफिट नहीं चाहती? एलआईसी ने सोचा स्टैम्प पेपर ही तो है, बीएसई ने सोचा स्टैम्प पेपर ही तो है, क्या जा रहा है, पाँच रुपये और सस्ते मिल रहा है। अब याद रखिए ये एक स्टैम्प पेपर पे ढाई रुपए का फायदा नहीं हो रहा, अब इसको करोड़ों से मल्टीप्लाई कर दो तब आपको समझेगा। तो ये बंदा वैसे भी इसके पास मशीन तो आ गई थी तो दस पैसे के स्टैम्प पेपर से फायदा बना ही रहा था। अब जब बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस लाइक एलआईसी, बीएसई ये भी इसी से स्टैम्प पेपर लेने गए कि भाई शेयर्स का ट्रांजैक्शंस के लिए भी हम ये दिखाएंगे तो ये होगा। फिर एक बंदा आया जयंत करके, जो बेसिकली इस पूरे केस का विसल ब्लोअर था, इसी के गांव का था ये बंदा। तो तेलगी क्या करता था, वो जो बड़े बड़े बिजनेसमैन रहते थे, बड़े बड़े डायमंड व्यापारी रहते थे, मर्चेंट्स रहते थे, बिजनेसमैन रहते थे, इनको तो वो स्टैम्प पेपर थर्टी परसेंट डिस्काउंट में दे देता था, बिकॉज इसके जेब से तो कुछ जा नहीं रहा है। अब पच्चीस पच्चीस हज़ार रुपए के अगर वो पच्चीस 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 करके वो लाखों के स्टैम्प पेपर देता था, थर्टी परसेंट डिस्काउंट। बिजनेसमैन सोचता था मेरे को डिस्काउंट मिल रहा है, मेरे को सोर्स जान के क्या फ़ायदा, सारा पैसा तेलगी की जेब में जाता था। तो विसल ब्लोअर जो ये थे जयंत भाई साहब, उनने प्रेसिडेंट को लिखा कि भाई आर्थिक स्थिति संभालने वाले ही वो खुद आर्थिक स्थिति को डुबा रहे हैं, आप ही के गवर्नमेंट के लोग, आप ही के प्रिंटिंग प्रेस के लोग लगे हुए हैं, तो इसको रोको।
बट तब भी गवर्नमेंट की आंख नहीं खुली थी। 1994 और 1996 में खानपुर में भाई साहब तेलगी ने इतनी सारी प्रॉपर्टीज खरीदी, माना जाता है उसी समय में 94 और 96 के बीच में क्लोज टू 500 करोड़ की इनने प्रॉपर्टीज खरीद ली थी। पकड़ी सिर्फ 100 करोड़ गई, लेकिन 400। पुलिस वाले विसल ब्लोअर को गाली देते थे कि अरे भाई स्टैंप में कौन घोटाला करेगा, एक बार को तो करेंसी बोलता, नोट बोलता तो समझ में आता। तो तेलगी ने कंसेप्ट भी ऐसा चीज़ लिया कि जिसपे कोई सोच भी नहीं सकता यहाँ पे घोटाला हो सकता है। मतलब एक छोटी सी चीज़ है ना, एक बार स्टैम्प पेपर आता है उसके बाद बक्से में चले जाता है और लॉकर में चले जाता है, नो वन इवन वेरीफाइज कि वो सही स्टैम्प पेपर है कि नहीं। तो अब क्वेश्चन ये उठता है कि भाई इतना बड़ा घोटाला चल रहा था बट ये पकड़ा कैसा गया। दोस्तों अगर कुछ भी अच्छा लग रहा है आपको तो मेक श्योर लाइक कीजिए, 15,000 लाइक आते ही मैं नेक्स्ट वीडियो जल्द आऊँगा। तो अब पकड़ा कैसे गया? तो बैंगलोर के पुलिस स्टेशन में एक कॉल आता है, एक रेड होती है वहां पे आ, आ, पुणे में और बैंगलोर में, इसी के जस्ट बाद, इसी कॉल के बाद। तो इसमें बताया जाता है कि तेलगी ना अजमेर जा रहा है, क्योंकि अजमेर में जो यात्रा चलती है हज यात्रा, वो हमेशा 150 लोग वहां पर तेलगी के लोग आते थे, वो तेलगी अलग अलग जगह से बुलाता था और उन्हीं के थ्रू ये स्टैम्प पेपर्स पूरे कंट्री में ये सर्कुलेट करता था। तो एक इंस्पेक्टर थे बाबा करके, वो पठान की ड्रेस पहन के गए और वो दरगाह पहुंच जाते। 7 दिन तक पुलिस को कुछ नहीं मिलता तो वो दरगाह पहुंचते हैं। दरगाह में देखते हैं साइड फेस से, अरे ये तो तेलगी है, जिसपे कि सब इंस्पेक्टर कहते हैं कि सर कंफर्म कर लो, तो वो लाला बोलते हैं, जिसपे तेलगी पलट जाता है। फिर तेलगी के साथ तेलगी बोलता है कि देखो मैं पकड़ा नहीं जाता लेकिन तुम लोगों ने आज पकड़ लिया है। तेलगी से पूछा गया कहाँ रहता है, तो लॉज में रहता है। लॉज में गए तो पैंतीस लाख, thirty five lakh rupees cash मिले, बॉलीवुड गानों की कैसेट्स मिली थी और भी बहुत सारी चीज़ें मिली, और जेल में इसका आना जाना चलता रहा। ये रेड भी एक्चुअली होती नहीं, बट एक्चुअली में मीडिया ने प्रेशर देना शुरू कर दिया था कि भाई हो सकता है ये इतना सारा, क्योंकि धीरे धीरे पॉपअप होने लग गई थी कि कहीं पे स्टैम्प घोटाला हो रहा है, स्टैम्प घोटाला हो रहा है। इनफैक्ट आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ इस पूरे केस की मैं बताऊं तो जो डीआईजी थे, जो आ, कोलाबा, जो डीआईजी थे कोलाबा के, तो उनने पता करने की कोशिश करी जब तेलगी को अरेस्ट करके जेल में रखा गया कि भाई जाके देखे कोलबा में ये क्या है कि कोलाबा, सॉरी कोलाबा में है कि नहीं है, तो पता चला कि कोलाबा के जेल में ये बंदा था ही नहीं, ये बाहर बैठा हुआ था अपने एक पुलिस फ्रेंड के साथ और वो अपना धंधा चालू कर रहा था। मतलब जेल के अंदर भी ये धंधा कर रहा था, रुका नहीं था। फिर अन्ना हजारे जी, जी हाँ हमारे प्राउड अन्ना हजारे जी ने सबकी आंखें खोली जब उनने पीआईएल फाइल किया, जिसके कारण गवर्नमेंट की आंखें खुली कि भाई कुछ तो गड़बड़ है। लेकिन बाद में पता चला कि जब वो जेल भी गए थे तो 5 स्टार फैसिलिटी मिल रही थी।
क्योंकि उसने एक नया लूप होल ढूंढ लिया। उसने बोला कि यार मेरे पास मेरे जुगाड़ से मैं सारे फ़ोन्स ले लूँगा और फ़ोन्स लेने के बाद मैं अपना धंधा करूँगा। और इसने लूप होल कैसे ढूंढा कि उस समय पे अगर किसी का फ़ोन टैप करना है तो परमिशन लेने के लिए आठ दिन लगता था और इसने मल्टीपल फ़ोन्स मंगाने शुरू कर दिए। जैसा ही सेवेंथ डे आता था ये अपना फ़ोन चेंज कर लेता था, दूसरा सिम कर लेता था, पुलिस परेशान। तो इस बार जो डीआईजी थे और पुलिस हेड थे उनने नया प्लान बनाया। उनने क्या बोला, सिम जाने दो, फ़ोन जाने दो, बस इस बार चेंज ये होगा कि हम प्री अप्रूव्ड सिम्स ही भेजेंगे। मतलब जो भी सिम जाने वाली हम पहले से अप्रूवल ले लेंगे इसको रिकॉर्ड करने का। तब पुलिस वालों को जानना था कौन पॉलिटिशियन इन्वॉल्व है, कौन पुलिस वाला। और ये पहला केस था जिसमें लाखों पुलिस इंस्पेक्टर, सीनियर ऑफिसर सब अरेस्ट हुए थे। एक एक और केस हुआ था जहां पर इनका नार्को टेस्ट भी हुआ था जिसमें इनने काफ़ी बड़े बड़े नाम रिवील किए थे। जस्ट लाइक Harshad Mehta के केस में बड़े नाम आ रहे थे, यहाँ पर भी आए थे, लेकिन एज यूजुअल बाकियों के खिलाफ कोई एविडेंस नहीं मिला। स्केप गोट एक ही बंदा बना। तेलगी पकड़ा कैसे गया? 2007 में अपनी बीवी, इसकी बीवी ने इनको आके कहा कि यार कन्फेस कर लो, अल्लाह का वास्ता कन्फेस कर लो कि तुमने गलती करी है, सज़ा काटो और आ जाओ। जैसे जन्नत मूवी में आपने देखा था ना, इमरान हाशमी अपनी रानी के कहने पे वो हो गए थे, सेम चीज़। तो यही चीज़ हो गई। तो उनको सज़ा हुई 202 करोड़ का फ़ाइन, तीस साल की सज़ा। इनफैक्ट अगर ये 202 करोड़ का फ़ाइन नहीं देते तो और तीन साल की सज़ा एक्स्ट्रा बनती। वाह क्या ज्यूरिसडिक्शन है हमारा, तो 33 इयर्स हो जाता। बाद में ये एच आई वी पॉजिटिव निकले, डायबिटीज़ भी निकले और दो, दो, टू थाउजेंड सेवनटीन में विक्टोरिया हॉस्पिटल के टाइम पे माल, मतलब उनके काफ़ी ऑर्गन्स ख़राब हो गए और इनकी डेथ हो गई। तो गवर्नमेंट ने इस चीज़ पे अब सिक्योरिटी के लिए स्टैम्प पेपर रिलेटेड काफ़ी सारी चीज़ करी थी। अब आपको एक और इंटरेस्टिंग चीज़ जाते जाते मैं बताता हूँ। ये जो जयंत भाई साहब थे विसल ब्लोअर, वो इन्हीं के गांव के थे। इन्होंने एक दो तीन बार वार्न किया था तेलगी को, तेलगी मत कर, ये चीज़ें गलत है, तेरे को मैं पकड़ाऊंगा, मत कर। और इसको चैलेंज किया था कि देख मेरे पास आज तो कंप्यूटर नहीं है अर्ली नाइन्टीज़ में, जिस दिन मेरे पास कंप्यूटर आएगा ना सौ दिन के अंदर तेरे को मैं अंदर कराऊंगा, ये मेरा वादा है। और लिटरली जयंत ने यही किया था। जयंत ने इनकम टैक्स वालों को पूरी लीड्स दी, जयंत ने काफ़ी सारे लोगों को लीड दी। जयंत ने इतना ही नहीं, जो जो कॉल जा रहे थे बैंगलोर पुलिस को बताने के लिए कि ये दरगाह में है, ये यहाँ पर है, ये भी जयंत दे रहा था। बट आपको दुर्भाग्यवश बात पता है, जयंत खुद on the verge of bankruptcy है, पैसा कुछ नहीं है। बिकॉज हमारे देश का दुर्भाग्य ये है और इसीलिए कोई गलत चीज़ों के खिलाफ आवाज़ नहीं उठाता, क्योंकि अगर जो उठाता है या तो उसको मार दिया जाता है, या तो फिर दबा दिया जाता है, या तो वो बैंकरप्ट होके ख़त्म हो जाता है एक छोटे पन्ने के साथ। दोस्तों आशा करता हूँ आज की ये जो स्कैम स्टोरी थी फ्रॉम our scam series वो आपको पसंद है। अगर आपने पहले वीडियोस नहीं देखे तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक ज़रूर डाल दूंगा scam series की, आप जाके बिल्कुल बिंज वॉच कर सकते हैं, काफ़ी लोग करते हैं। आशा करता हूँ आपको ये पसंद आया। अगर जल्द वीडियो चाहिए तो make sure fifteen thousand likes, let's go ahead. Till then keep learning, keep growing, keep investing and keep.